अभी डोग पहर है, सुभे का सारा काम हो चुका है, खाना पक चुका है, टिफिन पैक हो चुका है, और वो ओफिस जा चुके है आज मन किया है, थोड़ा सजने सवदने के लिए मेरे घर में ये बड़ा सा आईना कब से था, सोचा आज इसको थोड़ा बाहर निकाली, ये भी सुरज की रोशनी से थोड़ा सब परिचित हो जाए मेरी ये छोटी सी पाउच रहेगी मेरे साथ ही पूरे विडियो एक मैजिक बॉक्स की तरह काम करेगी, जिसके अंदर से निकलेंगे मेरे सारे इस रिंगार के सामान पहले मैं अप्लाई करती हूँ प्राइमिंग मस्चराइजर जो की मेरे स्कीन को थोड़ा मस्चराइज करेगी और एक बेस क्रिएट करेगी फर मैं होल मेकप लेट्स मोव अन्टो दे सेकेंड स्टेप मैं यूज करती हूँ कलर करेक्टर जो की में मेरे सारे डार्क एरिया में अप्लाई करूंगी और देरे देरे फेस में अच्छे से ब्लेंड करूंगी मेरे माजिक बॉक्स से निकला है फाउंडेशन मैं लैकमे का 9-5 फाउंडेशन यूज करती हूँ और यह बहुत ही लाइट है थोड़ा लाइट मेकप के लिए सुइटेबल है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा हेवी मेकप पसा नहीं बारी आती है मेकप को एक फिनिसिंग टच देने के लिए एंड वीच विल हैपन बई अप्लाइंग सम फेस पाउडर ये भी में लैकमे का ही यूज करती हूँ ये सारे प्रोसेस होने के बाद बारी आती है आई प्रोस की जिसको एक शेप देना बहुत ही जरूरी है मैं जिनरली ब्राउन पेंसिल यूज करती हूँ क्योंकि ज्यादा डार्क ब्लाक कलर मुझे पसंद नहीं अभी वक्त है मेरे बड़े बड़े आँखों में थोड़ा सा काजल पदने की मेबलीन का रेड मैट लिपस्टिक मुझे काफी पसंद है उसका कलर जो है वो एकदम चेरी के जैसे हैं और आज मेरे साड़ी के साथ भी ये कलर बहुत ही सूट करा है साड़ी के साथ मैं हमेशा एक बिंदी लगाती हूँ जो कि मेरे इंडियान मेकप को कम्प्लीट करता है तो फैनली ये व्लॉग जो है ये खतम हो गया अच्छली मैंने आज ही दोपेर को बेटके ये स्क्रिप्ट लिखा अच्छानक से मन में आया कि एसे एक बनाते हैं मेकप के ऊपर लेकिन थोड़ा सा इंडियान टच उसको देंगे ये साड़ी बाड़ी पुरा पहन के रेड़ी होके बालकनी में आ गए और बहां पर मेरा वीडियो करना स्टार्ट किया आज बहुत सारा उठक बेठक हो गया क्योंके क्यामेरा इधर चेंज करो फिर उधर चेंज करो फिर बार बार बेठो फिर चेक करो कि हाँ ठीक से आया कि नहीं ये मीरर में मेरा फेस दिख रहा है कि नहीं ठीक से तो ऐसे करके बहुत सारा मेहनत लगी है ये वीडियो में आ मैं किस तरह के व्लोग्स बनाऊं? Thank you so much for watching the video और मैं कैसी दिख रही हूँ, मुझे comment section में जरूर बताएए subscribe कर लीजिये अगर मेरा काम अच्छा लगता है मैं आपको जल्दी मिलूंगी और एक ने व्लोग के साथ तो till then thank you so much कर दो कर दो